So hello to all my viewers, I am Akash Roy and welcoming once again you in Akash Time Education. So dear students, आप सब लोगों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज आज आपके लिए उठ के आ रही है। चलिए एक बार न्यूज को देख लेते हैं। I think ये न्यूज जो है आप आप लोगों के लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज होगी। तो आपको अगर पहले आना पड़ेगा WBJEE की ऑफिशियल वेबसाइट पे। यहाँ पे आने के बाद आप लोगों को देखने को मिलेगा WBJEE 2021 e counselling. तो आप लोगों के लिए काउंसलिंग का जो लिंक है वो जनरेट हो चुकी है। तो WBJEE results के बाद जब आप लोग काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करोगे तो आप लोगों को ये जो ये जो टोटल जो इंटरफेस है ना, ये जो लिंक है, इसके थ्रू ही काउंसलिंग में जाना पड़ेगा। वेरी इंपॉर्टेंट थिंग। तो इस पे क्लिक करने के बाद हम लोग देख पाएंगे कि इस पे क्लिक करने के बाद जो डायरेक्टली आपके सामने चीज ओपन हो जाएगी कि आप देख सकते हैं ये चीज काउंसलिंग 2021। फिलहाल तो कुछ इंपॉर्टेंट उतना यहाँ पे अपडेट नहीं आया, बट एक चीज आप लोग गौर करके देखिए कि इस बार भी ऑनलाइन काउंसलिंग ही होगी कि for 2021 session session 2020 academic session the board will conduct the centralised e counselling for admission under graduate courses in engineering, technology and pharmacy, architecture in universities, government colleges and self finance institute in the state. तो आप लोगों को ये सब कॉलेजेस पे जो है ऑनलाइन काउंसलिंग के थ्रू एडमिशन मिलेगा। तो आप लोगों के लिए ये नोटिस बहुत ही इंपॉर्टेंट था। जो लोग काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करोगे आप सब लोगों को ये लिंक पे आना पड़ेगा पहले, और उसके बाद इसके अंदर ही आपको नया नया जो काउंसलिंग के इंपॉर्टेंट अपडेट है वो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। तो आज ही ये लिंक जनरेट हुआ तो मैंने सोचा कि छोटा करके आप लोगों को एक अपडेट दे दूं, तो प्लीज इसको भी चेकआउट कर लीजिएगा। और हाँ, एज पर द काउंसलिंग का जो लिंक है वो जनरेट हो चुका है, तो बहुत ही जल्द मतलब 2-3 दिन के अंदर ही साथ मैं आशा कर रहा हूँ आप लोगों का जो रिजल्ट है, मैंने आपको बोला था कि 4 से 7 तारीख के अंदर रिजल्ट आने का एक संभावना है, तो आप लोगों को I think आपका जो रिजल्ट है वो इसी हफ्ते के अंदर और 2-3 दिन के अंदर ही देखने को मिलेगा। तो बी केयरफुल, जो है Akash Time Education को फॉलो करते रहे, because सब अपडेट्स हर टाइम पे हर मोमेंट पे आपको मिलती रहेगी। तो इस वीडियो में इतना ही। Thank you for watching, thank you to all.